दोस्तों, इस किताब में सात मुख्य सिद्धांत हैं, जिनका प्रयोग करके आप भी अपने अंदर छुपे टैलेंट को बाहर ला सकते हैं, यानी निखार सकते हैं। ये सिद्धांत प्रिंसिपल्स इस प्रकार हैं। एक long term and consistent efforts लंबे समय तक और लगातार प्रयत्न करें। दो link pleasure with good things pain with bad habits अच्छी आदत से खुशी और बुरी आदत से दुख को जोड़े। तीन अवेयरनेस एंड क्लैरिटी अपने प्रति जागरूकता और स्पष्टता पैदा करें। चार master system belief values reference questions emotional states master system develop करें। पाँच conviction belief reinforce triggering event action खुद पर आस्था विश्वास पैदा करें। छह ask quality questions from subconscious brain अंतर्मन से खास प्रश्न पूछें। सात सीक्रेट फॉर्मूला इस गुप्त फॉर्मूले का प्रयोग करें। आइए दोस्तों, अब इन सभी सिद्धांतों के बारे में पढ़ते हैं। एस्ट्रिस्क एक long term and consistent efforts लंबे समय तक और लगातार प्रयत्न करें। दोस्तों, आपने बॉडी बिल्डर्स को देखा है। आपको क्या लगता है, उनकी बॉडी कैसे बनी होगी? चार से पाँच महीने में बन गई होगी या एक से दो साल लग गए होंगे? कभी कभी जिम जाते होंगे या रोज जाते होंगे? उत्तर आपको पता ही होगा। सिक्स पैक्स वाली बॉडी कुछ महीनों में नहीं बनती, बल्कि सालों साल लगातार लगे रहना पड़ता है। तो यही इस किताब का पहला प्रिंसिपल है। अगर आपको किसी भी चीज में सफलता हासिल करनी है तो कई सालों का अभ्यास करना पड़ेगा और अभ्यास रोज करना पड़ेगा, क्योंकि एक दिन में रोम कभी नहीं बनता। अगर आपको ब्लॉग स्टार्ट करना है तो शुरू में रोज ब्लॉग पोस्ट लिखनी पड़ेगी। छह महीने से लेकर एक साल तक लिखते रहना पड़ेगा, तभी आप ब्लॉगिंग से पैसा कमा पाओगे। अगर बिजनेस करना है तो भी आपको हर दिन उस पर काम करना पड़ेगा। बिजनेस सेट होने में भी एक से दो साल लग जाते हैं, लेकिन एक बार ब्लॉग या बिजनेस स्टार्ट हो जाए तो फिर अपने आप ही पैसा कमाने लगता है। बाद में उस पर कोई खास मेहनत नहीं करनी पड़ती। बहुत से लोग सालों की मेहनत का नाम सुनते ही भाग खड़े होते हैं। वे मेहनत ही नहीं करना चाहते। सब कुछ उन्हें थाली में परोसकर मिलना चाहिए। ऐसे लोगों को सफलता क्या खाक मिलेगी। बहुत से लोग इसीलिए रिच नहीं बन पाते क्योंकि वो थोड़ी सी तो मेहनत करते हैं, लेकिन उसे जारी नहीं रख पाते। तो सफलता के लिए यही सिद्धांत ओथर ने बताया है कि कुछ साल लगे रहो और मेहनत करते रहो। यह रूल आप हर फील्ड में लगा सकते हैं।
स्पोर्ट्स, आर्ट्स, साइंस, एंटरप्रेन्योरशिप इत्यादि। लगे रहिए और रोज अभ्यास कीजिए। दो link pleasure with good things, pain with bad habits. अच्छी आदत से खुशी और बुरी आदत से दुख जोड़े। दोस्तों, पहले रूल में आपको लगातार अभ्यास के बारे में बताया गया। बहुत से लोग कुछ दिन तो अभ्यास शुरू करते हैं, लेकिन बहुत जल्दी छोड़ देते हैं। यही फर्क है एक सफल और असफल व्यक्ति में। सफल व्यक्ति हार नहीं मानता, बल्कि लंबे समय तक अभ्यास की अच्छी आदत डेवलप कर लेता है। जब सब सो रहे होते हैं तो वो पसीना बहा रहा होता है या अपने कमरे में अपने टैलेंट पर काम कर रहा होता है। यहाँ एंथनी एक ट्रिक बताते हैं जिससे आप लगातार अभ्यास की आदत डाल सकते हो। ट्रिक: जब भी आपको कोई अच्छी आदत डालनी हो तो उसे किसी खुशी से जोड़ दीजिए। जैसे बॉडी बिल्डिंग करनी हो तो आप उसे कौन सी खुशी रिवॉर्ड्स से जोड़ सकते हो। कुछ एग्जाम्पल ये हो सकते हैं। आप हैंडसम दिखने लगोगे। आप मॉडलिंग में जा सकते हो। आप यूट्यूब पर फिटनेस चैनल शुरू कर सकते हैं, जिससे आपकी अच्छी अर्निंग भी हो जाएगी। आप इंस्टाग्राम पर अपनी पिक्स डालकर भी कमा सकते हो। आपको ज्यादा डेट्स मिलने लगेंगी। आप दूसरों से हेल्थी रहेंगे। कोई आपको परेशान करने की हिम्मत नहीं करेगा, इत्यादि। जब इन खुशी की बातों को बॉडी बिल्डिंग से जोड़कर देखोगे तो आप दुगने जोश से बॉडी बिल्डिंग करने लगेंगे। बस बार-बार इन बातों को याद करते रहें। जब भी छोड़ने का मन करे, इन बातों को पढ़े और याद करे। आपका ब्रेन फिर से मोटिवेट हो जाएगा और आप लंबे समय तक बॉडी बिल्डिंग में लगे रहोगे और एक दिन आप भी आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर जैसी बॉडी बना सकते हो। ऐसे ही अगर आपको ब्लॉगिंग करनी हो तो आप कौन सी खुशी उससे जोड़ सकते हो? पैसा, नेम, फेम, वर्ल्ड ट्रेवल इत्यादि। तो दोस्तों, यह ट्रिक आप किसी भी अच्छी आदत की साथ कर सकते हो। उस आदत को रिवॉर्ड से जोड़ दीजिए। इसी प्रकार दोस्तों, अगर आपको बुरी आदत छोड़नी हो तो आप उसे किसी दुख हार्म्स से जोड़ दीजिए। जैसे मान लीजिए आपको स्मोकिंग की आदत हो तो आप उसे इन चीजों से इसे जोड़ सकते हो। एम्फिसीमा, फेफड़ों का सिकुड़ जाना की बीमारी हो सकती है। चार सीढ़ियां चढ़ते ही हांफने लगोगे। सेक्सुअल स्टैमिना कम हो जाएगा। जल्दी बुढ़ापा आने लगेगा। लंग कैंसर हो सकता है, इत्यादि। तो दोस्तों, कोई भी बुरी आदत छोड़नी हो तो पहले उसे कागज पर लिखिए, फिर उससे जुड़े दुखों या हार्म्स की लिस्ट बना लीजिए। उस लिस्ट को टेबल के पास रखिए और रोज पढ़ते रहिए। आप जल्दी ही उस बुरी आदत को छोड़ पाएंगे। बुरी आदत को रिप्लेस करने के लिए एक अच्छी आदत भी डाल लीजिए। एक अच्छी आदत रोजाना 30 मिनट्स की वॉक या रनिंग हो सकती है।
और यह किसी भी बुरी आदत को रिप्लेस कर सकती है। तीन, अवेयरनेस एंड क्लैरिटी। अपने प्रति जागरूकता और स्पष्टता पैदा करें। दोस्तों, खुद को जानने की कोशिश करें कि आप क्या हैं और क्या करने के लिए इस पृथ्वी पर आए हैं। आपके अंदर कौन सा टैलेंट छिपा है जिसे आपको बाहर लाना होगा। समाज ने जो आपको बताया है शायद आप वो न हो। जैसे पेरेंट्स हमेशा बच्चों को डॉक्टर या इंजीनियर बनने के लिए प्रेशर डालते हैं, लेकिन बच्चे को सोचना चाहिए कि क्या सच में डॉक्टर बनने से मुझे सच्ची खुशी मिलेगी, या मैं एक अच्छा entrepreneur बनने के लिए पैदा हुआ हूं, या अच्छा गोल्फर, या अच्छा ब्लॉगर, या dancer, musician, film director, novelist इत्यादि। किशोरावस्था में यह शायद संभव न हो, लेकिन बाद में भी सोचा जा सकता है। इसके लिए हमें अपने अंदर झांकना होगा, आत्मविश्लेषण करना होगा, अपने टैलेंट को पहचानना पड़ेगा। ये काम आपको खुद करना होगा, दूसरा आपके लिए यह नहीं कर सकता, आपके पेरेंट्स भी नहीं। इसके पश्चात आपको विचारों में क्लैरिटी लानी पड़ेगी। दोस्तों, हमारे अंदर दिन रात असंख्य विचार घूमते रहते हैं, इससे हम कुछ भी क्लियर नहीं सोच पाते। आप अपना गोल भी ठीक से नहीं देख पाते। इसके लिए आपके जितने भी इंटरेस्ट हैं उन्हें पेपर पर लिख लीजिए, फिर देखिए कि उन सब में आप किसमें दूसरों से बेहतर हैं। हो सकता है आपका इंटरेस्ट गाने में हो, लेकिन ये जरूरी नहीं कि आप में उसके लिए टैलेंट भी हो। कई बार हमें गलत भी लग सकता है और हम गलत गोल भी चुन सकते हैं। जैसे कुछ लोगों के फ्रेंड्स मजाक में बोल देते हैं, तुम तो गजब की एक्टिंग करते हो। अगर वो आदमी क्लियरली अपने टैलेंट को जाने बिना ही उनकी बातें सुनकर एक्टिंग फील्ड में चला जाए तो बर्बाद भी हो सकता है, क्योंकि जिसे वो टैलेंट मान बैठा है उतना तो हर किसी में होता है। इसलिए पहले ठीक से क्लियर कर लें कि कौन सा टैलेंट सच में आप में कूट कूट कर भरा है, फिर उसी को पाने के लिए दूसरे प्रिंसिपल्स की सहायता लें। दोस्तों, आपको पता है मदर टेरेसा में कौन सा टैलेंट कूट कूट कर भरा था? उत्तर से आप चौंक जाएंगे। उनका टैलेंट था दूसरों पर दया। इसी से उन्होंने गरीबों की सेवा करना शुरू कर दिया और नोबेल प्राइज तक पहुंची। पैसा, नेम, फेम सब मिला, लेकिन वो उनके लिए सेकेंडरी चीजें थीं। तो आप यह मत सोचिए कि बड़ी बड़ी डिग्री से ही आप में टैलेंट आता है। आपके अंदर की कोई वैल्यू भी आपका टैलेंट बन सकती है।
चार, master system, belief, values, reference, emotional states. Master system develop करना सीखें। अगर आपको सफल बनना है तो मास्टर सिस्टम डेवलप करना होगा। इसके लिए आपको निम्न चार चीजों की जरूरत पड़ेगी। आई बिलीफ, विश्वास। बहुत सारे लोग इसलिए सफल नहीं हो पाते क्योंकि उनके बिलीफ्स गलत हैं। कुछ गलत बिलीफ्स के एग्जाम्पल्स। पैसे को लेकर रॉन्ग बिलीफ, पैसा सब समस्याओं की जड़ है। हकीकत, बिल गेट्स के पास बहुत पैसा है, इससे उनको क्या समस्या है? खुद ऐशो आराम से रहते हैं और साथ साथ खूब सारी चैरिटी भी कर पाते हैं। पैसे से तो समस्याएं सॉल्व की जा सकती हैं, जैसे गरीबी, भुखमरी आदि। अगर कोई पैसे को क्रिटिसाइज करेगा तो क्या पैसा उसके पास आना चाहेगा? इसलिए ऐसे रॉन्ग बिलीफ को बदलकर करेक्ट बिलीफ डालना चाहिए। बॉडी बिल्डिंग को लेकर रॉन्ग बिलीफ, इसके लिए तो जिम चाहिए और टाइम। हकीकत, आप एथलीट्स को देखिए या सोल्जर्स को देखिए, ये जिम जाए बिना भी अपनी बॉडी को स्लिम और मस्कुलर रखते हैं। क्या आपने कभी सोल्जर की तोंद बढ़ी हुई देखी है? जिम तब चाहिए जब आपको मॉडलिंग में जाना हो या किसी कंपटीशन में हिस्सा लेना हो। फिट रहने के लिए आप घर पर भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। रही बात समय की, तो आपको सारा दिन वर्क आउट करने की जरूरत नहीं होती। आप घर पर डेली 30 मिनट्स एक्सरसाइज करके भी फिट रह सकते हैं। ब्लॉगिंग को लेकर रॉन्ग बिलीफ, ब्लॉगिंग सिर्फ कंप्यूटर की समझ वालों के लिए होती है या जिन्हें कोडिंग या प्रोग्रामिंग आती हो। ये बात भी सही नहीं है। अमेरिका में एक हाउसवाइफ ने छोटे बच्चे की देखभाल कैसे करें, इस पर एक ब्लॉग शुरू किया था। आज वो पेरेंटिंग में नंबर वन ब्लॉग बन गया है। उस महिला को न कोडिंग आती थी, न ही उन्होंने कंप्यूटर की पढ़ाई की थी, न ही बहुत टेक्निकल चीज का ब्लॉग था। साधारण सा विषय था, लेकिन लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल था। जो भी नए पेरेंट्स होते थे उन्हें उस ब्लॉग से काफी अच्छे टिप्स मिलते थे। ऐसे ही कितने लोग हिंदी न्यूज़, जीके आदि के ब्लॉग चला रहे हैं और पैसा बना रहे हैं। इसलिए लेखक कहते हैं कि नेगेटिव बिलीफ मत पालिए। अगर आपके अंदर सच में टैलेंट है तो यह मत सोचिए कि आप इसे नहीं कर सकते, बल्कि पॉजिटिव बिलीफ डालिए कि आप उस काम को हर हालत में करेंगे। फिर बुक में दिए सारे प्रिंसिपल्स की हेल्प से उसमें जुट जाइए। आपके टैलेंट को दुनिया जरूर देखेगी। टू वैल्यूज। सफलता पाने के लिए वैल्यूज का बहुत बड़ा रोल होता है। अक्सर लोग सफल होने के लिए मेहनत की बात तो करते हैं, लेकिन वैल्यूज पर ध्यान नहीं देते। वैल्यूज का मतलब है आपके अंदर के अच्छे गुण। अच्छी वैल्यूज का बहुत महत्व होता है।
ये आपको किसी भी क्षेत्र में सफल बना देती हैं। कुछ अच्छी वैल्यूज हैं जैसे दूसरे की हेल्प करना, इससे लोग भी कभी न कभी आपकी हेल्प करेंगे। छोटे या बड़े हों उनसे इज्जत से बात करना, इससे लोग भी आपकी इज्जत करेंगे। दूसरों पर दया करना, इससे लोग आपको दुआ देंगे और सम्मान करेंगे। ऐसी कई वैल्यूज हो सकती हैं जो सफलता के लिए बहुत जरूरी हैं। कुछ लोगों में नेगेटिव आदतें होती हैं, जैसे झूठ बोलना, ईर्ष्या करना, झगड़ा करते रहना, धोखा देना, सफलता मिलने पर घमंड से भर जाना इत्यादि। ऐसे लोगों की समाज में गलत छवि बन जाती है और मौका पड़ने पर दूसरे लोग भी उनकी हेल्प नहीं करते। इसलिए अपने में पॉजिटिव वैल्यूज बढ़ाते रहें। जैसे बात बात पर गुस्सा करते हों तो अपने आप को बदलिए, आपका ही भला होगा। ऐसे ही वैल्यूज बढ़ाने की हर इंसान में गुंजाइश रहती है। तो आज ही अपने भीतर झांकिए और डिसाइड करिए कि अच्छी वैल्यू डेवलप करेंगे। थ्री रेफरेंस। सफल बनने के लिए आपके पास एक रेफरेंस या एग्जाम्पल होना जरूरी है। आप अच्छा बॉक्सर बनना चाहते हैं तो आप किसका रेफरेंस लेंगे? हो सकता है आपके शहर में कोई अच्छा बॉक्सर हो तो आप उससे सलाह ले सकते हैं, उसकी कला भी सीख सकते हैं। ब्लॉगर बनना है तो आप एक दिन किसके जैसा बनना चाहेंगे? ऐसे हर फील्ड में रेफरेंस ढूंढ लीजिए। इससे आपको बहुत ज्यादा प्रेरणा मिलती रहेगी और आप आगे बढ़ते रहेंगे। Four emotional states. दोस्तों, हमारे अंदर तरह तरह के इमोशंस होते हैं। जितने इमोशन होते हैं उतनी ही इमोशनल स्टेट्स होंगी। हमें इन इमोशनल स्टेट्स को समझकर इनको कंट्रोल करना सीखना चाहिए। अगर आपका बॉस गुस्से वाली इमोशनल स्टेट में है और आप उससे छुट्टी मांगने जाते हैं तो हो सकता है वो आपको इनकार कर दे, फालतू के दो काम और पकड़ा सकता है। इसलिए आपको उसकी इमोशनल स्टेट को समझना पड़ेगा। जब वो हैप्पी इमोशनल स्टेट में होगा तब उससे बात करेंगे तो आपका काम बन जाए। इसलिए दूसरों की इमोशनल स्टेट को समझना बहुत जरूरी है। इसी तरह अपनी इमोशनल स्टेट को भी कंट्रोल में करना आना चाहिए। जब सफलता मिलती है तो हम बहुत ज्यादा हैप्पी स्टेट में चले जाते हैं। अगर हम उसे कंट्रोल नहीं करते तो हम में घमंड आ जाता है, लेकिन अगर कंट्रोल रखें तो हम हम्बल लगते हैं, लोग हमारी ज्यादा इज्जत करते हैं। इससे हमारी वैल्यू बढ़ जाती है, हमें और सफलता मिलने लगती है। ऐसे ही किसी की बुरी बात पर हम एंग्री स्टेट में चले जाते हैं, हम उससे झगड़ा करने लगते हैं। इससे दोनों ही साइड का मूड खराब हो जाता है, दोस्ती में भी दरार आ जाती है।
इसलिए हमें खुद को एंग्री इमोशनल स्टेट में जाने से रोकना आना चाहिए। पाँच, conviction, belief, reinforce, triggering event, action. खुद पर आस्था विश्वास पैदा करें। एंथनी कहते हैं कि अगर आपको सफल होना है तो कन्विक्शन पैदा करनी होगी। कन्विक्शन का मतलब है खुद पर विश्वास रखना और अपने गोल को प्राप्त करने के लिए जुट जाना। आप अपने अंदर कन्विक्शन चार तरह से ला सकते हैं। बिलीफ, सबसे पहले विश्वास कीजिए कि आप इस काम को कर सकते हैं। बिलीफ पर हम ऊपर भी बात कर चुके हैं। रीइंफोर्स, इसके बाद उस भरोसे को मजबूत करिए। अपने गोल पर रोज मेहनत करिए। रोज खुद को मोटिवेट करिए। ट्रिगरिंग इवेंट, जब आपको जरा भी कुछ पॉजिटिव होता दिखे तो वो आपका ट्रिगरिंग इवेंट होता है। मतलब उस समय आप जान जाते हैं कि आप अपना गोल पूरा कर पाएंगे। एक्शन, इसके बाद तो आप जी जान से जुट जाइए। दुगने जोश से एक्शन लीजिए। ऐसा रोज और लंबे समय तक करना पड़ेगा। यह बहुत जरूरी है। बहुत ज्यादा लोग यहीं मात खा जाते हैं। वे जल्दी छोड़कर चले जाते हैं। ट्रिगरिंग इवेंट का भी इंतजार नहीं करते। आइए bodybuilding के एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले बिलीव कीजिए कि आप भी आर्नल्ड जैसी बॉडी बना सकते हैं। फिर हर दिन एक्सरसाइज करने में जुट जाइए। जब आप थोड़े से एब्स या बाइसेप्स देखेंगे तो ये आपका ट्रिगर पॉइंट होगा। यहां पर आपको रुकना नहीं है, बल्कि पूरे जोश से जुट जाइए। एक दो साल तक लगे रहिए। आपकी बॉडी फिटनेस मॉडल की तरह हो जाएगी। ऐसा ही आप किसी भी गोल को हासिल करने के लिए कर सकते हैं। ट्रिगर पॉइंट तक जरूर पहुंचे। वो बताता है कि हाँ कुछ हो रहा है। उसके बाद ही चमत्कार होते हैं। छह, ask quality questions from subconscious brain. अंतर्मन से खास प्रश्न पूछें। जब आप अकेले होते हैं तो आपको किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस तकनीक का इस्तेमाल करना चाहिए। आप अपने सबकॉन्शियस ब्रेन से गोल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछिए। जैसे ब्लॉगिंग का एग्जाम्पल लें तो आप पूछ सकते हो, आप मुझे तो लिखना ही नहीं आता, मैं कैसे ब्लॉग स्टार्ट करूं? आपका सबकॉन्शियस ब्रेन जवाब देगा, कंटेंट राइटर हायर कर लीजिए। आप वो कहां से मिलेगा? सबकॉन्शियस ब्रेन गूगल पर सर्च करें। इस तरह से आप कितने भी क्वेश्चन अपने सबकॉन्शियस ब्रेन से पूछ सकते हैं। उसके पास हर चीज का जवाब होता है।
ऐसा सोने से पहले करें तो अच्छा रहेगा। आपका सबकॉन्शियस ब्रेन नींद में भी जागृत होता है। वो आपकी प्रॉब्लम का सल्यूशन ढूँढने में जुट जाएगा। सात, सीक्रेट फॉर्मूला। तो दोस्तों, ऊपर की सारी डिस्कशन का जो निचोड़ है, उसी को फार्मूला के रूप में दे सकते हैं। अपने छुपे टैलेंट को बाहर लाना है तो ये चार स्टेप का फार्मूला ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। स्टेप एक, डिसाइड करें कि क्या करना है। स्टेप दो, फिर उस गोल पर जुट जाएँ। स्टेप तीन, देखें कि क्या चीज़ काम नहीं कर रही। स्टेप चार, अगर सफलता नहीं मिल रही तो स्ट्रैटेजी चेंज करें। लंबे समय तक गोल हासिल करने में लगे रहें।